इस प्रयोग करने की सही तरीका तथा इसके प्रयोग करने की सही मात्रा क्या होती ये भी आज पूरी जानकारे इस वीडियो में की गई अस्वगंदा का पौधा जंगली पौधा भी होता है और इसकी खेती भी की जाती है जंगली पौधा आप वीडियो में देख सकते हैं इस प्रकार के इसके पत्ते होते हैं और ये कम से कम एक से तीन फूट तक उंचा होता है कभी कभी चार फीट तक भी उंचा हो सकता है इसके फल सुरुवाती अवस्था में मतर की दाने जैसे हरे रंके होते है लेकिन जब पूरी तरह पक जाता है तब ये लारंका हो जाता है अस्वगंदा पूरे भारत वर्स में पाई जाती है आयरवेद में दवाई के रूप में अस्वगंदा की जड़ों का ही प्रयोग ज़ादातर किया जाता है ये महिला और पूरूस दोनों के लिए उपयोगी होती है अस्वगंदा ये मुल संस्कूर्च सब्द है अस्वगंदा का अर्थ होता है घोड़ा इस पोधे की जो कच्ची जड़े होते हैं इसमें घोडे के पेशाब की समान गंध होती है इसी कारण इस पोधे का नाम अस्वगंदा रखा गया होगा इसकी सुखी जड़ों में ये गंध बहुत कम हो जाती है अस्वगंदा खाने से कमजोर आदमे भी घोडे जैसी ताकत व और विज्यानिक नाम विठेनिया सोमनी फेरा है अस्वगंदा बल बढ़ाने वाली रसाइन कडवी कसेली गर्म प्रकूति की और विर्यवर्धक होती है ये सफेद कोड कूष्ट सुजन कप और वाईविकारों में बहुत उप्योगी होती है अगर आपको हमारी वीडियो पस आनकारी आप तक पहुंचती रहे ये जड़ी बुट्टी विशेश रूप से रसाइनी होती है अगर किसी व्यक्ति को मेलरिया डेंग्यो या किसी भी प्रकार की बीमारी के कारण सरीर दुरबल हो गया हो तो अस्वगंदा का सिवन पहुत ही लापकारी सिद्ध होता है अस अस्वगंदा एक ऐसी जड़ी बुट्टी है जिसका सेवन करने से आंकी तेज बनती है बाल काले बनते हैं और सरीर शक्तिसाली बनता है अस्वगंदा का प्रयोग करने से इम्म्यूनिटी शिस्टम बढ़ती है और सरीर ताकत से बर जाता है दोस्तो जिन लोगों के बाल उम्र से पहले सपित हो गए हो ऐसे लोगों को अस्वगंदा का चूर्ण रोजाना दो से चार ग्राम की मात्रा में शिवन करने से बालों का समय से पहले सपित होना बंद हो जाता है और बाल काले बंते है अस्वगंदा का सिवन करने से आंखों की जोती बढ़ती है दो ग्राम अस्वगंदा की चूर्ण की साथ दो ग्राम आवला का चूर्ण और एक ग्राम मूलेट का चूर्ण मिला कर एक एक चमच सुबह साम पानी के साथ रोजाना सेवन करें इसे आखों की जोती चल्दी से बढ़ती है दोस्तो ये रदे के लिए भी काफी पाइदमन होती है रदे क की बीमारी में दो ग्राम अस्वगंदा के मूल की चूर्ण को पानी के साथ रोजाना सेवन करने से रदे का तर्दक दूर होता है दोस्तो अस्वगंदा के दो ग्राम चूर्ण को अस्वगंदा की ही विश मिली लिलिटर क्वात के साथ रोजाना सेवन करने से क्षय रोग म दस ग्राम चड़ को कूट कर इसमें 10 ग्राम मिश्री मिलाकर नबग 400 मिलिलेटर पाने में पकाना चाहिए जब आठवा हिस्सा सेश रह जाए तब ठंडा होने के बाद उतार कर चान लेना चाहिए फिर इसमें से दिन बर थोड़ा थोड़ा पीते रहने से खांसी और काले खा चाहिए कुछ दिन लगातार इसका सेवन करने से पेट की क्रूमी नष्ट हो जाती है सिर्फ अस्वगंदा की चूर्ण को गर्म पाने के साथ सेवन करने से अजिरन मिटता है यह महिलाओं में होने वाले सफेद पाने की समिश्याओं को भी दूर करती है इसके लिए 2-4 ग् चूर्ण को गाय के दूद या सक्कर के साथ मिलाकर चाटने से कमर का दर्थ ठीक होता है दोस्तों सरीर की दूरबलता को नष्ट करने के लिए अस्वगंदा का सदियों से उप्योग किया जाता है इसके लिए 2-4 ग्राम की मात्रा में अस्वगंदा के चूर्ण को गी या द दूद के साथ यथा विदी एक वर्षत तक सेवन करने से सरीर रोग रहित बन जाता है इसके अलावा एक ग्राम अस्वगंदा की चूर्ण की साथ 125 मिली ग्राम मिश्री मिलाकर रोजाना गुन-गुने दूद के साथ पीने से विर्य पोष्ट बनता है बलकि रुद्धी हो अस्वगंदा की जड़ो का पावडर लेना है जो पंचारे की दुकान पर से आपको आसाने से मिल जाएगा दवाय के रुप में अस्वगंदा का सेवन सिमिट मातरा में ही करना चाहिए एक दिन में इसका सेवन अधिक से अधिक 3-4 ग्राम की मातरा में ही करना चाहिए रात याना एक से दो केपसूल डॉक्टर की सलाह के अनुसार ले सकते हैं ध्यान रहे अस्वगंदा गर्म तासिर की होती है इसलिए करबवती महिलाओ को इसका सेवन कभी भी नहीं करना चाहिए अस्वगंदा के पाउडर को दो से तीन चमच की मात्रा में पाने में उबाल कर काड पानी जिब आधा ग्लास सेश रहे तब ठंडा होने के बाद चान कर पी जाए इसके अलाबा अस्वगंदा के पाउडर को घी में बून कर भी इसका सेवन कर सकते है